नमस्कार आप देख रहे हैं Green Line News और मैं हूँ आपके साथ क्योंति सिंग आए रुक करते हैं ख़बर की ओर जारकन मोर के समी मिली लावारी शोक हुआ सिनाक्त अंबरगाओं का थामरे तक पुलिस कर रही है जाज परताल दुमका से विजो कुमार की रिपोर्ड सरईया हाट थाना चेत के जारकन के मोर के समी मंगलवार को एक वेक्ति का शोड़ सरईया थाना के पुलिस ने बरामत किया जिसका सिनाक्त गोंड़ा जिले के पॉड़ाईया हाट थाना चेत के अंबरगाओं निवासी 40 वर्षी रेम कान मिश्रा के रूप में हुई गटना की सूचने मिलते ही सरयया हाट थाना प्रभावी अनिश्व प्रसाद यादो पुलिस बल के साथ गटना इस्तर पर पहुँचे एवं शव को कबजे में लेकर जाइश प्रताल करने में जुट गई मृतक की पतनी सोनी देवी ने जानकारी देते वे बताये कि सोंबार साम करीब 6 बजे एक अग्याद वेक्ती यजमान बनकर मृतक के घर अंबर गाउं पहुचे एवं उनके घर मरी हुई भैंस के नाम श्राद कराने के बाहने से अपनी मोटर साइकल बठा कर सरयया घाट के न इसमांत के कहने पर 6 बजे शाम को पूजा कराने के नाम पर सरयया हाट लाजा गया फिर रात में हत्याका सरयया हाट के जहरकन मोटिय समीफ फीग दिया मिरतक की पतनी सोनी देवी पुत्री लक्ष्मी कुमारी रो रोकर बुरा हाल है मामले को लेकर सरया हाठ थाना प्रभवी अनिच्व प्रसाद यादों ने बताया कि मिरतक की पहचान 40 वर्षी प्रेम कान मिश्रा के रूप में हुई शौको कपजे मिले कर पोस्ट मार्टम के लिए फूलो जनो मेडिकल कॉलिज अस्पताल दुमका भेज दया गया प्रतक द्रस्टिया में हत्या प्रतीद होता है वहीं परिजिनों ने अग्याद व्यक्तिक हत्या का आरूप लगाते वे आविदन करिया साथ ही बदया की पोस्ट मार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही सचका खुलासा हो पाएगा प्रत के जगा वहीं पर ले जा रहे हमको नहीं बात बताया कि कौन गउं है पूरा पूरी नहीं बताया हूँ आपको कैसे पता चला तब हमको बोला तक वोलका करकि गया ता गर सेुपंच वजरी सुबह में घर आ जाएंगे शम के छेव बजे निकला ता हम सो एक दिन पुजा करा करके पूरत पापागा आता है। एवं बस की सुविधा उपलब है। 9031474750 पर संपर करें।